नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वैशाख मास में सुनने जाने वाली बुद्ध पूर्णिमा की कथा के बारे में। यह तो चलो कथा शुरू करते हैं। एक बार कपिल वस्तु के राजकुमार सिद्धार्थ बुद्धत्व प्राप्त करने का प्रयास कर रहे थे। धीरे धीरे उनकी हिम्मत खत्म होने लगी। प्रयास करते करते एक समय ऐसा आया जब सिद्धार्थ को ऐसा लगने लगा कि सत्य और ज्ञान प्राप्त करने के लिए उनका अपना घर छोड़ना व्यर्थ हो गया। मान्यताओं के अनुसार उस समय एक छोटी सी गिलहरी की एक सीख ने सिद्धार्थ को गौतम बुद्ध बनने में सहायता की। ऐसा माना जाता है कि जब सिद्धार्थ सत्य और ज्ञान प्राप्त करने में असफल हो गए, तब उनके मन में यह विचार आने लगा कि वह राजमहल वापस लौट जाएं। मन में ऐसा विचार आने के पश्चात वह अपने राज्य कपिल वस्तु जाने के लिए लौटने लगे। रास्ते में चलते चलते उन्हें बहुत प्यास लगी। उन्होंने एक झील को देखा और अपनी प्यास बुझाने के लिए वह उस झील के नज़दीक गए। झील के निकट जाकर कि उन्होंने वहां पर एक गिलहरी को देखा। छोटी सी गिलहरी पानी पीने के लिए बार बार झील में जाती और अपनी पूंछ को उसमें डुबोकर वापस रेत पर झटक देती। यह देखकर सिद्धार्थ के मन में यह सवाल उत्पन्न हुआ कि यह नन्ही सी गिलहरी क्या कर रही है। उन्हें ऐसा लगा कि शायद वह गिलहरी झील को सुखाने की कोशिश कर रही है, पर इस तरह गिलहरी का प्रयास कभी भी सफल नहीं हो पाएगा। तभी उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि गिलहरी उनसे कुछ कहने की कोशिश कर रही है। सिद्धार्थ को ऐसा लगा जैसे गिलहरी उनसे कह रही है, देती। यह देखकर सिद्धार्थ के मन में यह सवाल उत्पन्न हुआ कि यह नन्ही सी गिलहरी क्या कर रही है। उन्हें ऐसा लगा कि शायद वह गिलहरी झील को सुखाने की कोशिश कर रही है, पर इस तरह गिलहरी का प्रयास कभी भी सफल नहीं हो पाएगा। तभी उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि गिलहरी उनसे कुछ कहने की कोशिश कर रही है। सिद्धार्थ को ऐसा लगा जैसे गिलहरी उनसे कह रही है कि यदि कोई व्यक्ति अपने मन में किसी कार्य को करने की ठान ले और उस पर अटल रहे तो वह कार्य सफल हो जाता है। बस हमें कभी भी प्रयास नहीं छोड़ना चाहिए। तब सिद्धार्थ को अपने मन की कमजोरी का एहसास हुआ। वह वहीं से वापस लौटकर तपस्या में लीन हो गए। लगातार कोशिश करने के पश्चात उन्हें बुद्धत्व की प्राप्ति हुई। बोलो बुद्ध भगवान की जय, बोलो विष्णु भगवान के जय। दोस्तों, कमेंट करके बताओ कि आपको यह कथा कैसी लगी। दोस्तों, इस चैनल पर आपको सभी त्योहारों एवं वार्षिक कथाएं उपलब्ध होगी। इनके कथाओं का रसपान करने के लिए हमारे चैनल Vk trainding kahani को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फैमिली ग्रुप में शेयर कर दें, जिससे वह भी यह कथा सुन ले। धन्यवाद।